लगातार जारी है और इसी बीच मुख्यमंत्री yogi adityanath ने विपक्षी गठबंधन और ममता सरकार पर निशाना साधा है। cm yogi ने कहा है कि बंगाल में पिछड़ों के आरक्षण में ममता सरकार ने सेंधमारी की, इसके लिए ममता सरकार को माफी मांगनी चाहिए। इंडिया गठबंधन को जनता जवाब देगी। तो यहां पर यह बयान मुख्यमंत्री yogi adityanath की तरफ से सामने आया है।
जैसे रावण के समय में लोग ऋषि मुनियों को धमकी देते थे, उसी प्रकार की स्थिति इनके द्वारा पैदा करने का प्रयास हो रहा है। लेकिन ये सनातन धर्म है, इस प्रकार के गिदड़ी भपकियों में डरने वाला नहीं है, इसका मुंहतोड़ जवाब देगा। एक तरफ यह, एक तरफ धार्मिक और हिंदुओं की धार्मिक और आध्यात्मिक संस्थाओं को धमकी दे रहे हैं, और दूसरी तरफ पिछड़ी जाति के लोगों के अधिकारों को जबरन बंदरबांट करने का काम टी एम सी सरकार ने वेस्ट बंगाल के अंदर सन दो हज़ार दस में एक सौ अठारह मुस्लिम जातियों को ओ बी सी में शामिल करके ओ बी सी के आरक्षण पर एकमात्र प्रकार की सेंधमारी की थी। पिछले चौदह वर्षों में लाखों पिछड़ी जाति के लोग इन सुविधाओं से वंचित हुए होंगे। इसके लिए बंगाल की mamata banerjee की टी एम सी की सरकार को ओ बी सी समुदाय से माफी मांगनी चाहिए, कांग्रेस को इसके लिए माफी मांगनी चाहिए। जिन युवाओं के और जिन नागरिकों के अधिकार इन्होंने लेकर के जबरन या कृत्य किया है, वह किसी भी स्थिति में वह स्वीकार्य योग्य नहीं है। दूसरा, यह बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की भावना के विपरीत है। वे भारत के संविधान के शिल्पी हैं।
मुख्यमंत्री yogi adityanath ने बंगाल की ममता सरकार पर भी निशाना साधा है।
रामकृष्ण मिशन, स्वामी विवेकानंद के आदर्शों पर चल करके पूरे देश और पूरी दुनिया के अंदर सनातन धर्म के मूल्यों और आदर्शों को, भारत के आध्यात्मिक मूल्यों को देश और दुनिया तक पहुंचाने में बहुत ही सराहनीय कार्य किया। सांस्कृतिक और आध्यात्मिक मूल्यों की स्थापना के साथ साथ सेवा के क्षेत्र में भी रामकृष्ण मिशन का बहुत सराहनीय योगदान है। ऐसे ही भारत सेवाश्रम संघ यह भारत का सनातन हिंदू धर्म का एक प्रखर आध्यात्मिक और सांस्कृतिक संस्था है। स्वामी प्रणवानंद जी के मूल्यों और आदर्शों को लेकर के भारत सेवाश्रम संघ में देश और दुनिया में भारत के सनातन धर्म के मूल्यों और आदर्शों के लिए बहुत ही सराहनीय कार्य किया। सेवा के विभिन्न प्रकार के प्रकल्पों को भी दुनिया के अंदर ये संस्था लेके चलती है। लेकिन जैसा इंडी गठबंधन है, कांग्रेस और उसके सहयोगी दल टी एम सी हो, समाजवादी पार्टी हो या आर जे डी हो या आम आदमी पार्टी हो, जैसे इनकी प्रवृत्ति है, इन लोगों की पूरी राजनीति हिंदू विरोध पर आधारित है। सनातन धर्म का विरोध करना, भारत के मूल्यों और आदर्शों का विरोध करना, तो स्वाभाविक रूप से जो इनकी नींव है उसके अनुरूप ही ये कार्रवाई और ये कदम और इस प्रकार के बयान टी एम सी जैसे राजनीतिक दल ले रहे हैं। ये इनकी हार की बौखलाहट को प्रदर्शित करता है।
छठे चरण के लिए मतदान का दौर जारी है। देश भर में अट्ठावन सीटों पर वोटिंग की जा रही है, जिसमें उत्तर प्रदेश चौदह सीट और दिल्ली की सात सीटों पर वोटिंग जारी है। देश भर में कई दिग्गजों ने आज वोटिंग की है, जिसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति समेत कई दलों के नेता भी शामिल हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। राष्ट्रपति की तस्वीर, पूर्व राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति राहुल गांधी, सोनिया गांधी ने अपना वोट कास्ट किया, प्रियंका गांधी ने अपना वोट कास्ट किया, मेनका गांधी, एस जयशंकर, हरदीप पुरी, गौतम गंभीर और साथ ही साथ बांसुरी स्वराज, इन सब की तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर। छठे चरण का यह मतदान और उसकी तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर। और सीधे रुख करते हैं ग्राउंड जीरो का, जहां से मौजूद हैं हमारे संवाददाता रामगोपाल द्विवेदी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजीव सिंह हमारे साथ हैं सुल्तानपुर से। दोनों के पास चलेंगे और बातचीत करेंगे। सबसे पहले राजीव के पास। राजीव, जाहिर तौर पर ग्यारह बज चुके हैं और कुछ देर के बाद ग्यारह बजे का भी पोल परसेंटेज निकलकर सामने आएगा। कैसी मतदान की रफ्तार वहां पर आप देख रहे हैं और साथ ही साथ बंदोबस्त इस बार कैसे किए गए हैं?
और देखिए अनुपम, इस वक्त मैं मेनका गांधी के संसदीय क्षेत्र सुल्तानपुर में खड़ा हूं, जहां पर आप देख रहे हैं कि सुबह सात बजे से ही मतदान चल रहा है। अगर वोटिंग परसेंटेज की बात करें तो नौ बजे तक चौदह दशमलव ग्यारह फीसदी था और अब तक की, अब से कुछ देर पहले हमारी कुछ अधिकारियों से बात हुई तो करीब पच्चीस छब्बीस फीसदी मतदान हो चुका है, जिसका आधिकारिक आंकड़ा आपसे कुछ देर बाद आ जाएगा। आप देख रहे हैं कि सुबह से लेकर लगातार जो मतदाता है वो यहाँ पर लाइनों में लगे हुए हैं। कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। क्या सर लग रहा है किन मुद्दों को लेकर वोट कर रहे हैं आप?
विकास के मुद्दों को लेकर के वोट किया जा रहा है और विकास का मुद्दा सर्वोपरि है।
हाँ।
उसके अलावा और कोई मुद्दा, विकास और सुरक्षा का भी मुद्दा सबसे महत्वपूर्ण है। इन मुद्दों पर जो है वोटिंग यहाँ हो रही है।
आपको क्या लगता है किन मुद्दों को लेकर वोटिंग चल रही है, क्या माहौल है?
जी, केवल और केवल मात्र विकास का ही मुद्दा है, बाकी कुछ नहीं। अन्य पार्टियां केवल वादा करती हैं, विकास नहीं करती हैं, और ये जो करते हैं वो करके दिखाते हैं, इसलिए हम लोग केवल विकास के नाम पे वोट कर रहे हैं बस।
आपको क्या लगता है कुछ विकास हुआ है सुल्तानपुर में?
विकास के साथ साथ सुरक्षा, सुरक्षा के नाम पे यहाँ वोट पड़ रहा है।
वो सुल्तानपुर में दिखा है विकास?
जी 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 मेनका जी ने बहुत विकास किया है।
ऐसे में तमाम और भी लोग हैं, कुछ महिलाएं, उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे किन मुद्दों को लेकर आप लोग वोट कर रहे हो, किसको वोट कर रहे हो, क्या माहौल है?
मोदी जी को।
मोदी जी को क्यों वोट कर रहे हो आप?
अरे बहुत सहयोग करते हैं, नहाने शौचालय कॉलोनी हर एक चीज़, राशन कार्ड सब फ्री में किए हैं, मतलब अच्छा काम किए हैं, इसके लिए मेनके की तरफ हम लोग वोट दे रहे हैं।
अच्छा,
मैं आऊंगा राजीव आपके पास, बड़ी खबर इस वक्त आ गई है।
मोदी जी को वोट कर रहे हो, आप लोग किसको वोट कर रहे हो?
सुल्तानपुर के बूथ दो सौ नौ पर ई वी एम खराब रही। राजकीय इंटर कॉलेज बूथ पर ई वी एम खराब रही है। करीब दो घंटे तक वहां पर मतदान रुका रहा है। बड़ी खबर इस वक्त की, इस वक्त की सबसे अहम और बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। करीब दो घंटे तक मतदान रुका रहा है, ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। सुल्तानपुर से बड़ी खबर, बूथ दो सौ नौ पर ई वी एम खराब रही है, मतदान वहां पर रुका रहा है। और एक बार फिर रुख करेंगे ग्राउंड जीरो पर, रामगोपाल द्विवेदी हमारे साथ है। रामगोपाल, किस तरीके से वहां पर मतदान चल रहा है और अब तक जो पोल परसेंटेज सामने आया है वह उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल, इस वक्त मैं संत कबीर नगर के नाथनगर ब्लॉक में खड़ा हूं और ये एक बिल्कुल ग्रामीण इलाका है। चूंकि धूप जो है अब धीरे धीरे अपना रंग दिखा रहा है, गर्मी बढ़ रही है। फिर भी अगर हम ग्यारह बजे तक के आंकड़ों की बात करें, हालांकि आधिकारिक आंकड़े अभी जारी नहीं किया गया है, लेकिन करीब पच्चीस प्रतिशत मतदान यहाँ पे हो चुका है। लेकिन जिस बूथ पे मैं इस वक्त खड़ा हूँ ये बूथ पड़ रहा है और पड़ रहा बूथ आप देखिए कि इक्का दुक्का लोग ही यहाँ पे लाइन में लगे हुए हैं, इक्का दुक्का लोग अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं और सन्नाटा सा यहाँ पे पसरा हुआ है। सुबह के वक्त सुबह सात बजे से लेकर दस बजे तक पोलिंग स्टेशनों पे कुछ इसी तरीके की भीड़ थी, लेकिन उसके बाद से जो है यहाँ पे भीड़ नहीं दिखाई पड़ रहा। मतदान कर दिया आपने, तो क्या सोच के दिया है, क्या मुद्दा रहा मतदान का,
अब का मुद्दा रहा, जैसे जनता का इधर तो वैसे अपनो करत हई।
डेवलपमेंट रहा है?
हाँ। हाँ।
तो ये इक्का दुक्का मतदाता ही अब यहाँ पे मतदान करने के लिए आ रहे हैं और कमोबेश यही स्थिति ग्रामीण बूथ की अब हर जगहों पे है कि अब वहाँ पे जो सुबह से लाइन देखने को अनुपम मिल रही थी वो लाइन यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। अब जो मतदाता है वो इक्का दुक्का ही पहुंच रहा है, चूंकि बहुत धूप बहुत तेज है। हालांकि धूप से बचने के लिए जिला प्रशासन के द्वारा ये तंबू लगाई गई है, कनात लगाई गई है, व्यवस्था की गई है, लेकिन धूप इतनी तेज है कि लोग अब तीन बजे के बाद ही अपने घरों से निकलने की कोशिश करेंगे और बड़ी संख्या में लोगों ने सुबह ही मतदान कर दिया है। जो संत कबीर नगर सीट इसलिए भी बेहद रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण है कि इस सीट पे जो निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं संजय निषाद, उनके पुत्र प्रवीण निषाद भाजपा की सिंबल पे टिकट चुनाव लड़ रहे हैं और संजय निषाद जो है एन डी ए के गठबंधन में शामिल हैं और उनको दो सीटें मिली हैं। हालांकि वो दोनों सीटें भाजपा के सिंबल पे ही उनको मिली हैं और उनके पुत्र यहाँ से लड़ रहे हैं, तो उनके भी एक तरीके से यहाँ पे जो सहयोगी दल हैं उनकी भी अग्नि परीक्षा यहाँ पे चल रही है। जी।
हाँ बिल्कुल रामगोपाल, हमारे साथ सर्वेश दुबे भी बने हुए हैं प्रयागराज से। सर्वेश, अगर हम बात करें वहां की तो किस तरीके से मतदान चल रहा है और साथ ही साथ जो पोल परसेंटेज अब तक सामने आया है?
अनुपम, मैं आपको बता दूं कि मत
जी बताइए।
अनुपम मैं आपको बता दूं कि काफी गर्मी है, लेकिन सुबह मतदाताओं में उत्साह था। और अगर हम इलाहाबाद संसदीय सीट की बात करें तो वहां करीब दस फीसदी सुबह नौ बजे तक मतदान हुआ था, जबकि फूलपुर पर मतदान की रफ्तार थोड़ी कम थी, वहां पर आठ फीसदी मतदान हुआ था। और इस वक्त मैं Mary Lucas school and college के बूथ पर हूं। तमाम मतदाता ये हैं जिन्होंने वोट कास्ट किया है, इन्होंने सब सब लोग अपनी फिंगर दिखा रहे हैं, सब लोगों ने यहाँ पर मतदान किया है। इनसे बातचीत करते हैं। हालांकि जो यहाँ पर है वो किस मुद्दे पर वोट किया है इसके लिए जानेंगे। आप युवा हैं, आप ये बताइए किस मुद्दे पर वोट किया है?
डेवलपमेंट के मुद्दे पे।
डेवलपमेंट के मुद्दे पर किया। आप बताइए किस मुद्दे पर वोट कर रहे हैं?
Vote for change.
Change, आप बदलाव के लिए आप क्या चाहते हैं?
हम भी लोग सर एक बेहतर कल के लिए वोट किए हैं और कुछ हमारी मांगे, हम लोग सरकारी कर्मचारी भी हैं, तो वेतन आयोग जैसा चीज, आठवां वेतन आयोग आना था तो इस सरकार ने अभी लागू नहीं किया और कई चीजें हमारे मुद्दे हैं, इसके लिए हमने वोट किया सर।
मैम बताइए कि यहाँ पर विकास हुआ है, किस मुद्दे पर वोट किया आपने? किस मुद्दे पर वोट किया माता जी आपने? वोट डाला है?
जी हाँ।
कोई योजना योजना का लाभ वाभ मिला है?
जी नहीं।
नहीं मिला। आप बताइए सर, आपने वोट किया है, किस मुद्दे पर वोट किया है?
हमने वोट किया है राम मंदिर पे।
राम मंदिर पर?
हमारे पुरखे चले गए और उनकी अंतिम इच्छा जो राम मंदिर देखने वो पूरी हो गई और बाकी विकास तो चारों ओर दिख ही रहा है।
राम मंदिर देखने की थी वो पूरी हो गई, विकास दिख रहा है, विकास और राम मंदिर पर आपने वोट किया है। और भी लोग हैं, उनसे बातचीत करेंगे। आप आइए, आगे आइए। आप ये बताइए कि कौन से कौन से मुद्दे इस बार जो है प्रभावी रहे हैं?
सर सबसे ज्यादा प्रभावशाली मुद्दा तो नौकरियों का रहा है, क्योंकि बेरोजगारी बहुत चरम पे पहुंची जा रही है और महंगाई भी।
इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, रोकेंगे सर्वेश आपको। इस वक्त की सबसे अहम और बड़ी खबर राजधानी लखनऊ से एक बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। हम उस बड़ी खबर को ब्रेक कर रहे हैं स्क्रीन पर। रिटायर्ड आई ए एस की पत्नी की हत्या हुई है लखनऊ में। बड़ी खबर इस वक्त की, लूट के बाद हत्या की आशंका। इस वक्त की सबसे अहम और बड़ी खबर, गला घोंटकर हत्या की गई है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में यह बड़ी वारदात हुई है। रायबरेली के डी एम रह चुके हैं देवेंद्र नाथ, उनकी पत्नी की हत्या। प्रयागराज के कमिश्नर भी रह चुके हैं डी एन दुबे, उनके साथ ये वारदात हुई है। लखनऊ के इंदिरा नगर इलाके में वारदात हुई है, पौष इलाका इंदिरा नगर, और इतनी बड़ी घटना वहां पर सामने आई है। बातचीत करने के लिए ऋषभ मणि त्रिपाठी हमारे संवाददाता हमारे साथ बने हुए हैं, जो इस खबर को उन्होंने एक्सक्लूसिव सबसे पहले ब्रेक किया है। ऋषभ बताइए, कब की घटना है, क्या निकलकर अब तक सामने आया है?
देखिए, ये सुबह तकरीबन साढ़े नौ दस के बीच की घटना बताई जा रही है। जो रिटायर्ड I A S Devendra Nath Dubey जो थाना गाजीपुर के इंदिरा नगर इलाके में रहते हैं, गोल्फ खेलने गए थे। लौट के जब वो अपने घर आए हैं तो घर पूरा खुला हुआ था, अलमारियां खुली हुई थी, सामान भी कुछ बिखरा हुआ था और बेड पर ही उनकी पत्नी मोहिनी दुबे का शव पड़ा हुआ था, गले में फंदा कसा हुआ था। तो ये आशंका जताई जा रही है कि घर में लूटपाट के बाद गले में फंदा डालकर।
बहुत बहुत शुक्रिया ऋषभ आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए। ऋषभ मणि त्रिपाठी हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़े हुए थे, जो इस खबर पर विस्तार से जानकारी दे रहे थे। और एक बार फिर तमाम संवाददाताओं के पास चलते हैं ग्राउंड जीरो पर जो लगातार बने हुए हैं। सर्वेश, आप अपनी बात को पूरा कीजिए। और हमारे साथ खास मेहमान सौरभ जी भी जुड़ गए। सौरभ जी, स्वागत है News अठारह पर आपका। किस तरीके से देख रहे हैं आप छठे चरण के दंगल को, और इस बार जिस तरीके से जो मतदान हुआ है, जो अब तक की पोल परसेंटेज सामने आई है, कुछ देर में ग्यारह बजे का पोल परसेंटेज भी सामने आ जाएगा, क्या लग रहा है इससे क्या समीकरण बनते दिख रहे हैं?
देखिए, छठे चरण में कई सारी सीटें ऐसी हैं जो काफ़ी जो है रोचक, जहां पर मुकाबला रहने वाला है और काफ़ी चर्चा में भी रही हैं। जैसे जौनपुर की सीट रही है जहां पर लगातार जो है प्रत्याशी बदले गए, कभी धनंजय जी जेल भी गए, बीच में उनकी पत्नी चुनाव भी लड़ रही थी, उसके बाद वापस आकर के भारतीय जनता पार्टी का समर्थन कर रहे हैं। वहीं कहीं ना कहीं जो है राजा भैया को समाजवादी पार्टी का समर्थन करते हुए देखा गया है। तो कुल मिलाकर के मुझे लगता है कि जिस प्रकार से वोट परसेंटेज तो अभी ठीक ठाक पड़ रहा है, चूंकि इतनी भीषण गर्मी है, बावजूद उसके लोग निकल करके वोट कर रहे हैं, तो लोग अपनी नैतिक जिम्मेदारी, अपने कर्तव्य को निभा रहे हैं, साथ ही साथ अपने अधिकारों का प्रयोग कर रहे हैं। और मुझे लग रहा है कि ये जो वोट परसेंटेज अब बढ़ कर के आ रहा है, कहीं ना कहीं लोगों में जागरूकता फैली है कि हमको अपने राष्ट्र को विकसित बनाने के लिए, सुरक्षित बनाने के लिए, समृद्ध राष्ट्र के लिए आ, कहीं ना कहीं ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को वोट देने का आ, जो जनता है उसके अंदर एक जो है वो रोचक जो है मा, मामले अभी निकल कर के आए थे। जिस प्रकार से कई सुबह से देखे आपके संवाददाता जमीनी स्तर पे कार्य कर रहे हैं, जिससे भी पूछा जा रहा है वो कह रहे हैं या तो जो है विकास पे दे रहे हैं या कुछ लोग का कहना है कि मंदिर पर दे रहे हैं। लेकिन इन इनके बीच में जो विपक्ष के चेहरे हैं वो कहीं ना कहीं लगातार गायब दिखाई दे रहे हैं। जिस प्रकार से एक हम मान करके चल रहे थे कि समाजवादी पार्टी जो है वो कहीं ना कहीं अपने स्थिर चेहरों को तो जनता के बीच में रखेगी, लेकिन हुआ ठीक उल्टा। उन्होंने अदला बदली फेरा फेर करके इतने चेहरे दे दिए जनता के बीच में कि जनता खुद जो है कंफ्यूजन में आ गई कि समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी कौन है, कांग्रेस का प्रत्याशी कौन है, बसपा का प्रत्याशी कौन है, और भारतीय जनता पार्टी का उनको सिर्फ प्रत्याशी दिख रहा है, विकास दिख रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का चेहरा दिख रहा है, yogi adityanath जी का चेहरा दिख रहा है। वही yogi adityanath जी जिन्होंने उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त बनाया, जिन्होंने कानून व्यवस्था यहाँ पर एकदम जो है आ, महिलाओं को सुरक्षित माहौल बना करके दिया। आज कामकाजी महिलाओं में उत्तर प्रदेश नंबर वन पे है।
मैं रोकूंगा आपको सौरभ जी, एक बड़ी खबर इस वक्त हमारे पास आ रही है। प्रतापगढ़ से मसौली गांव में मतदान का बहिष्कार किया गया है। रानीगंज विधानसभा के मसौली में मतदान का बहिष्कार हुआ है। बूथ तीन सौ दस पर अभी तक सिर्फ दो वोट पड़े हैं। और एक तस्वीर आ रही है अरविंद केजरीवाल की, वो वोट डालने के लिए पहुंचे हैं।
ये तस्वीर आप देख रहे हैं, अरविंद केजरीवाल वोट डालने के लिए पहुंचे हैं अपनी पत्नी के साथ। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, अरविंद केजरीवाल परिवार के साथ वोट डालने के लिए पहुंचे हैं। ये तस्वीर, जिस बात को हम लगातार कह रहे थे कि सबसे महत्वपूर्ण ये होता है, चाहे जो भी बड़े पदों पर आसीन लोग हैं, चाहे राष्ट्रपति की बात करें, उपराष्ट्रपति की बात करें या और भी तमाम लोगों की बात करें, अगर वो सुबह सुबह जब मतदान का वक्त होता है, लोग अपने घरों से निकलते हैं, मतदान केंद्रों तक जाते हैं और उस कड़ी में यहाँ पर अरविंद केजरीवाल वोट डालने के लिए पहुंचे हैं परिवार के साथ। और जाहिर तौर पर जब लोग वोट कास्ट करने के बाद अपना स्याही लगी उंगली दिखाते हैं तो उसका मैसेज अपने आप में एक अलग जाता है। जहां तक जागरूकता की बात है, जिस तरीके से चुनाव आयोग प्रयास करता है, तो तमाम, क्योंकि देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे बहुत सारे लोग आ, देख करके कि हम भी वोट कास्ट करें, हम भी जाएं मतदान केंद्रों तक, तो इससे लोगों को प्रेरणा मिलती है, एक उत्साह, एक कॉन्फिडेंस अलग मिलता है। और अरविंद केजरीवाल की तस्वीरें इस वक्त आपकी स्क्रीन पर।